तो चलिए आपको हम ऐसे ऐसे चलते जहां पे दिखाया गया है कि पुडाने जमाने में लोग कैसे रहते थे और ये गाओं है बंगाल में तो चलिए ये बंगाल के थीम पे बनाया गया है इको पार्क में बहुत ही खुबसूरत लोकेशन तो इस जगा आना बनता है 10 रुपे यहां कर टिकट है तो चलिए पूरा वीडियो आपको दिखाते हैं वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शरूर करें यह ऐसी अध्या धान बुनते थे पहले जवाने में यह सब देखो बीज रोपड़ी यह पूरा इस तरह का जोपड़ी पहले बना रहता था जोपड़ी पहले रहता था यह गाय असली कर लेगरा है पर असली कर नहीं है और देखे काव के मालिक को देखना चाहती हो यह है काव के मालिक राम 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 से जी यह यह स्कूल है इसकूल पहर रहे बच्चे लो और वह भाजी मारकेट है यह है बाजी मारकेट बाजी मारकेट ने बच्चे को पनिस्मेंट मिला है तो यहां का टिकट 10 रुपया है अंदर ही एक और टिकट कॉंट्र है तो इसमें आपको पुराने जमानी के चीज मिल जाएंगे बिल्कुल दिखाया गया यह देखिए आज के टाइम में देखने को तो इस तरह का पहले घर हुआ करता था और यह देखे इस तरह दुर्गा पंडाल सब बनाते थे सब एक जगा बैठके ताम राम भाई जी राम राम और वहां देखिए वहां दी मचली पकर रहा है और यह देखिए कांचा खेल रहे हैं बच्चे लोग हम भी खेले हैं बच बच्पन की यादे यहां के ताजा हो गई है काफी अच्छा लगड़ा है तो यह अभी यहां एक बड़ आए 200 रुपे यहां का टिकेट है तो पाड़ के अंदर ही यह बना हुआ पूरा थीम तो गाउं में इस तरह की सब्जी मंडी लगती थी जो कि अभी भी कलकत्ता में देखने के लिए मिलता है कलकत्ता की फीम पर भी बनाया गया है यह मच्छी मार्केट भी है कितने की मच्छी किते के दिये अगर दो जन आएगे तो एक्दम डर के मारे आप आप ही जाएगे हम लोगे नजर पर रहे तो भी आपकी आर्वार जा रहे हैं यहां आएंगे तो आप पुड़ाना दिन याद आ जाएगा तो चलिए अभी तीन साइकिल एक साइकिल लेते हैं बहन जी थोड़ा साइकिल दीजेगा क्या नहीं दीजेगा चलते हैं पाइदल ही चलते हैं अंदर का थीम था तो काफी अच्छा लगा वीडियो कैसा लगा आपको तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब जोड़े हैं